दर्शकों ये तो सभी जानते हैं कि स्वर्ग के राजा इंद्र हैं। परंतु अधिक तर जन माना से यहने ही जानते कि एक बार जब इंद्र की शक्ती चली गई थी तो प्रत्वी लोग के एक वीर और प्रतापी राजा को स्वर्ग के सिंगहसन पर बैठाया गया था। परंतु स्वर्ग की गद्दी मिलने के बाद उस राजा ने कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से उसे अजगर योनी में जन्म लेना पड़ा। तो आईए जानते हैं कि मनिश रूपी वहराजा कौन था और उसने ऐसी क्या भूल की जिसकी वजह से उसे अजगर योनी में जन्म लेना पड़ा। नमस्कार दर्शकू। दे डिवाइन टेल्स पर आपका एक बार फिर सिस्वागत है। ये कथा राजा नौश से जुड़ी हुई है, जिसका वड़न धर्म गरंत महाभारत के साथ साथ श्रीमत भागवत गीता में भी मिलता है। महाभारत गरंत के वड़नानि पर्व के आजगर उपपर्व में वड़नित कथा के अनुसार बात उस समय की है। जब पांडव दुर्योधन के हातों जुए में अपना सब कुछ हार जाने के बाद बाहरे वर्ष का बनवास और एक वर्ष का अग्यात वास व्यतीत करने के लिए वन में भटक रहे थे। उसी दोरान एक दिन की बात है। भीमसेन को बड़ी जोरों की भूक लगी। उस समय कुटिया में खाने को कुछ भी नहीं था। तब भीमसेन खाने की खोज में कुटिया से बाहर निकल पड़े। भूक से ब्याकुल भीमसेन पैर पटकते हुए बड़ी ही तेजी से आगे बढ़ने लगे। यह देख गु विशाल का अजगर दिखा, जो रोंगटे खड़े कर देने वाला था। भीमसेन ने देखा कि वह अजगर अपने शरीर से एक विशाल परवत को ठक रखा है। उसका पत्ये एक अंग विचित्र चिन्हों से चिन्हित होने के कारण विचित्र दिख रहा था। उसका रंग ह भीमसेन ने सोचा भले ही ये अजगर कितना भी विशाल काय क्यों ना हो लेकिन मुझसा बलवान नहीं हो सकता। और यही सूचकर वे अजगर के पास चले गए। परंतु जैसे ही वे अजगर के पास पहुँचे उस अजगर ने भीमसेन के दोनों बाहों को बल पूरवक ज हो बैठे। फिर जब कुछ देर बाद उनकी चेतना वापस लोटी तो वे धीरे धीरे उस अजगर की पकड़ से बाहर आने की चेश्टा करने लगे। परंतु सफल ना हो सके। यह देख भीमसेन मन ही मन उस अजगर की अत्यंत अद्बुत शक्ती के बारे में विच्यार कर लग गए। और फिर उन्होंने अजगर से ही पूछा कि हे सरप्राज आप कौन है और मुझे पकड़ कर क्या करेंगे। मैं पांडु पुत्र भीमसेन हूँ। मुझ में दस हजार हाथियों का बल है। फिर भी ना जाने आपने मुझे कैसे अपने वश में कर लिया। क्यों प्रंदू मुझे कोई वश में नहीं कर सका। प्रंदू मेरे लाग कोशिश करने के बाद आपने मुझे वश में कर रखा है। इसका क्या कारण है। क्या आप में किसी विद्या का बल है। अत्वा आपको कोई अदबुत वर्दान मिला है। यह सुन उस अजगर ने अपन को अपने अपने प्राण प्रीय होते हैं परंतु तुम्हें अपना ग्रास बनाने से पहले जो मैं तुमसे कहने जा रहा हूं उसे ध्यान से सुनो मैं राजर्शी नहुश हूँ, तुमने मेरा नाम अवश्य ही सुना होगा, मैं तुम्हारे पूर्वजों का भी पूर्वज हूँ, महराज आयू का वंश प्रवर्तक पुत्र हूँ, परन्तु अपनी एक भूल के कारण आज मैं अजगर बनकर कश्ट भोग रहा हूँ यह सुन भीम सेन ने फिर उस अजगर से पूछा कि हे बुजंग, आपने ऐसी कौन सी भूल की थी, जिसकी वजह से आपको अजगर योनी में जन्म लेना पड़ा। भीम सेन के मुख से ऐसी बातें सुनकर वह अजगर द्रवित हो उठा, उसकी आखों से आंसू बहने लगे। फिर उसने भीम सेन से कहा, हे पांडु पुत्र भीम सेन, मैंने जो कर्म किया था उसके लिए मुझे ये सज़ातों मिलनी ही थी, अब मैं तुम्हें यह बताने ज रहा हूँ, जिसकी वजह से मैं अजगर बन गया। बात उस समय की है, जब एक बार महशी दुरवासा किसी काम से देवराज इंद्र के दरवार में पहुचे, परन्तु देवराज इंद्र ने उनका यतोचित सत्कार नहीं किया। यह देख रिशी दुरवाशा क्रोधित हो इस पर देतियों का साहस और बढ़ गया और रोज स्वर्ग पर अलग-अलग तरह से हमले होने लगे। तब स्वर्ग के अन्य सभी देवताओं ने सबत रिश्यों की सलह से राजा नहुश अर्थात मुझ को स्वर्ग का राजा बना दिया। उस समय धर्ती पर मैं ही सबसे वीर और परतापी राजा खुआ करता था। फिर कुछ दिन मैंने दैतियों से युद्ध किया जिसमें उनकी हार हुई। उसके बाद दैतियों शांत बैठ कै और स्वर्ग में शांती हो गई। लिकिन स्वर्ग का राजपद और इंद्र का आसन मिलने के कुछ ही दिनों में मुझ पर सत्ता और शक्ति का नशा चा गया। मैं मनमानियों पर उतर आया। और इसी मनमानी में मैंने एक दिन देवराज इंद्र की पतनी शची को अपने सामने पेश होने का फर्मान सुना दिया। उस समय मुझे एहलग राज़ा की इंद्र का आसन और उसकी शक्तियां म पास गई और उन्हें सारी बातें बताइं। उधर मेरी मनमानियों से सभी रिशी भी परिशान थे। इसलिए देव गुरू ने शची को एक युक्ति सुझाई। उन्हों ने शची से कहा कि वह मेरा प्रस्ताव मान ले और मुझे कह कि अगर वो सब तर रिशियों को कहार बना कर खुद उनकी डोली में बैट कर आए तो वह मुझे अपना पती स्विकार कर लेगी। शची ने ये सुझाओ मान लिया। उसने मुझ तक अपनी शर्त का संदेश भिजवा दिया। इदर शची का संदेश पाकर मैं खुश हो गया। और मैंने सब तर रिशियों को ड मारते हुए तेज चलने को कहा। इस पर रिशियों के सब्र का बान टूट गया। फिर उन्होंने मुझे डोली से गिराते हुए तुरंत अजगर बन जाने का शाप दे दिया। उसके बाद धरती पर गिरा। मैं अजगर बन गया। और अपनी किये पर पश्टाने लगा। उस समय उन्ते जस्वी महर्शी ने दिया से द्रवित होकर मुझे कहा। राजन कुछ काल के पश्ट तुम्हें शाप से मुक्त हो जाओगे। इसके अलावा महर्शी ने मुझे कहा था कि जो तुम्हारे पूछे हुए प्रश्टों का विभाग पूर्वग उत्तर दे दे वही तुम्हें शाप से छोड़ा सकता है। राजन जिससे तुम पकड़ लोगे वह बलवान से बलवान प्राणी क्यों ना हो उसका भी धर्य छूट जाएगा। एवं तुमसे अधिक शक्तिशाली पुरुष क्यों ना हो सबका साहस शीगर ही खो जाएगा। ततपश्चा मैं आप पर क्रोध करता हूँ और ना अपनी ही निंदा करता हूँ। और जहां तक आपके प्रशनों के उत्तर देने की बात है तो वह मेरे जेश्ट भ्राता यूधिश्टिर ही दिय सकते हैं। और तभी आपको इस योनी से मुक्ति मिल सकती है। यह सुन उस अजगर ने भीम से इनको छोडने का निश्य किया और फिर यूधिश्टिर उस अजगर के पास आए और उसके प्रशनों का सही सही उत्तर दिया। लेकिन अजगर रूपी राजा नहुष्ट ने यूधिश्टिर से कौन कौन से प्रशन पूछे और यूधिश्टिर ने उन प्रशनों प्रश्न किये और उन्होंने क्या उत्तर दिया तो नीचे हमें कमेंट में जरूर बताएं और अगर आप लोगों का भरपूर प्यार मिला तो हम जल्दी इसके आगे की कथा लेकर हाजिर होंगे फिलहाल अब हमें इजाज़त दें आपका बहुत बहुत शुक्रिया